अल्मोड़ा उत्तराखंड की सांस्कृतिक नगरी अल्मोड़ा अपनी ऐतिहासिक धरोहर के लिए जानी जाती है। यहाँ के प्राचीन मंदिर आज भी अपना इतिहास बयां करते हैं। इन्हीं में से एक अल्मोड़ा का प्राचीन नंदा देवी मंदिर। यह कथा मां नंदा देवी को शैलपुत्री का रूप माना जाता है। मां नंदा को पूरे उत्तराखंड में पूजा जाता है। जबकि अल्मोड़ा में 350 साल से ज़्यादा समय में मां नंदा देवी को पूजा जाता है। अल्मोड़ा की नंदा देवी चंद वंश राजाओं की कुल देवी हैं, जो आज भी अपने भक्तों को सपने में दर्शन देती हैं और उनकी मनोकामना पूरी करती हैं। नंदा देवी मंदिर में सुबह और शाम आरती होती है। साथ ही लोग यहाँ शाम के वक्त भजन कीर्तन करते हैं। इस मंदिर की दीवारों में आपको कई शैल चित्र भी देखने को मिल जाएँगे। अल्मोड़ा में नंदा देवी का प्राचीन मंदिर स्थित है। 1670 में कुमाऊं के चंद वंशीय शासक राजा राज बहादुर चंद बागड़गढ़ के किले से नंदा देवी की स्वर्ग प्रतिमा को अल्मोड़ा लाए थे। इस प्रतिमा को उन्होंने मलहा महल पुराने कलेक्ट्रेट परिसर में प्रतिष्ठित किया और अपनी कुलदेवी के रूप में पूजना शुरू किया। पहले नंदा देवी को मलहा महल में पूजा जाता था, लेकिन पुजारी ताराचंद जोशी बताते हैं कि यह मंदिर प्राचीन काल का है और माता की मूर्ति की स्थापना इस प्रांगण में करीब 200 साल पहले की गई थी। इससे पहले नंदा देवी को मलहा महल में पूजा जाता था। इसके बाद इस प्रांगण में माता की प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा की गई। तब से लेकर आज तक यहाँ माता की पूजा अर्चना की जाती है। उन्होंने बताया कि इस मंदिर में हर महीने हजारों की संख्या में श्रद्धालु पहुँचते हैं। श्रद्धालु के द्वारा भी यहाँ भी कहा जाता है कि माता ने उन्हें सपने में आकर दर्शन दिए। इसके बाद वह इस मंदिर तक पहुँचे हैं। मंदिर आई श्रद्धालु विनती शाह ने बताया कि माता साक्षात दर्शन देती हैं। उन्होंने स्वयं इसकी अनुभूति की है। माता ने उन्हें सभी कुछ दिया है। वह आगे कहती हैं कि माता से जो कुछ भी मांगो मां देती हैं। माता कुलदेवी हैं और सभी के कष्ट हरती हैं और लोगों की रक्षा करती हैं।